जय माँ विंध्यवासिनी, हर हर महादेव। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब परिवार में। आज सत्य घटना एक ऐसे परिवार से संबंधित है जिनके ऊपर मारण तंत्र का बहुत तीव्रतम प्रयोग किया गया था, जिसका प्रभाव पूरे परिवार के ऊपर पड़ रहा था। झारखंड में धनबाद के आसपास एक गांव है जहां का यह अनुभव है, यह सत्य घटना है। ये लगभग एक वर्ष पहले की बात है। अभी 2022 का नवंबर चल रहा है। पिछले वर्ष भैरव अष्टमी से कुछ समय पहले, दीपावली के बाद और भैरव अष्टमी बीच का बाद है, फ़ोन पर बातचीत हुआ कॉल मी फॉर ऐप के माध्यम से। उन्होंने बताया कि किस किस प्रकार की घटनाएं उनके घर में हो रही हैं। परिवार में ये तीन भाई रहे, जिनमें से दो बड़े भाइयों की मृत्यु हो गई एकाएक उसी वर्ष। दोनों भाइयों की मृत्यु हो गई, सभी कोई विवाहित थे, सभी के बच्चे थे। और उसके पश्चात अब घर में बूढ़े माता पिता बच गए, दो विधवा भाभियाँ रह गईं, इनके पूरे परिवार जो थे वो बच्चे थे, उनके सभी बच्चे थे। इस प्रकार की घटना घटित होने के बाद किसी भी परिवार का मानसिक बल जो होता है टूट जाता है। कहें कि जिस समय परिवार में परेशानी चल रही थी, क्या परेशानी थी, बोले कि लगभग तीन वर्ष से ऐसा हो रहा था कि घर में रात के समय में बार बार लगे कि कोई बुला रहा है, किसी का आवाज़ सुनाई दे। और चूंकि जब तक परिवार इन सब चीज़ों से परेशान नहीं होता, सामान्य लोग जो है इन सब चीज़ों पर जल्दी ध्यान नहीं देते हैं कि आखिर क्या है नहीं है, तो उतना ध्यान नहीं दे रहे थे। सामान्य पूजन पाठ करते थे, हनुमान चालीसा नित्य पाठ कर रहे हैं, बिल्कुल सामान्य पूजन पाठ होता था, कोई विशेष नहीं। तब ऐसी अवस्था में उन लोगों ने जब बोले कि इस चीज़ को हम लोग ज़्यादा महत्व नहीं दे रहे थे, घर में फिर धीरे धीरे जो है तबीयत ख़राब होना शुरू हुआ। बड़ी भाई का तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया और लगभग उनको घर बैठे बैठे ही खेती बाड़ी का काम है, अपना सभी भाई मिलजुल कर रहते थे, कोई दिक्कत नहीं था, आपसी कोई कलह कलेश नहीं था, बहुत प्रॉपर्टी है, अच्छा परिवार है। लेकिन उनको कोई ना कोई मतलब विक्षिप्त अवस्था की ओर वो जाने लगे, धीरे धीरे वो पागल होने लगे, बैठे बैठे रोने लगते थे। और रोते किस लिए थे, जिसका कोई बात का कोई मतलब नहीं था कि भाई तुम लोग कभी अलग हो जाएगा, या कभी रोने लगे कि अरे हम मर जाएंगे। तो इस प्रकार की चीज़ें होने लगी। तो थोड़ा सा घर के बड़े बुजुर्गों को शक हुआ कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। तो दिखाएं सुनाए, जब दिखाया सुनाया गया, का आसपास के सूखा हो जाए, चीज़ें काफ़ी ठीक हो गई। दो तीन महीना के बाद ठीक रहने के बाद पुनः वह चीज़ शुरू हो गई। फिर कुछ समय के पश्चात मझले भाई को भी सेम उसी तरीके की स्थिति, और फिर धीरे धीरे साल डेढ़ साल बोले होते होते ऐसा स्थिति हो गया कि घर से आवाज़ जो बुलाया जाता था वो तो लगभग हर दूसरे तीसरे दिन किसी न किसी आवाज़, किसी न किसी के घर के सदस्य के ही वाणी में बुलाया जाता था। और दूसरा जो सबसे बड़ा चीज़ होने लगा, घर में खून की छींटे मिलने आरंभ हो गए। अब वो खून का छींटा था कि कोई और, और छींटा था वो कैसे समझ में आएगा, लेकिन बोलते थे कि पता चलता है ब्लड अगर कहीं फेंका जाएगा तो उसका जो छाप पड़ेगा वो दिखता था। तो बोले खून के छींटे दीवार पे मिलने, कभी घर के मुख्य चौखट के आसपास मिलते थे। अब लगता था कौन ये फेंक रहा है, कैसे आ रहा है। इसके लिए फिर से दिखाया सुनाया गया। घर पे आकर के जो तांत्रिक थे जो भी थे, उन्होंने काफ़ी क्रियाएं की, बहुत पैसा खर्च हुआ और लगभग चार से पाँच महीने तक वह परिवार जो है सही रहा। चार पाँच महीने तक कोई दिक्कत नहीं हुआ, दोनों भाई भी ठीक हो गए, सब कुछ ठीक हो गया। कह कह रहे थे कि लगभग होली के समय का यह घटना रहा किसी वर्ष का, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है। होली के ही आसपास, होलिका दहन के आसपास में बड़े भाई जो है एक्सीडेंट में उनकी डेथ हो गई ऑन स्पॉट। और मझले भाई जो थे उनके गुजरने के दस दिन के भीतर भीतर ही, अभी उनका पूरा श्राद्ध कर्म इत्यादि पूर्ण भी नहीं हुआ था, उसी बीच में उनके भी मृत्यु हो गई। और उनकी मृत्यु जो हुई थी वो भी एक्सीडेंट के कारण ही हुई थी। दो मृत्यु होने के बाद से परिवार जो है टूट गया, इतना बड़ा विपत्ति। और उसके बाद फिर परिवार संभल नहीं पाया। कितना भी हम प्रयास करें तो एक तो, तो मानसिक रूप से टूट गया और ऊपर से ये ऐसी अवस्था हो गई। इनकी पत्नी को एक प्रॉब्लम ये शुरू हो गया कि वो चल फिर नहीं पाती थी। धीरे धीरे ऐसी अवस्था इनके शरीर में उत्पन्न कर दी गई कि वो पैर रखती थी, बोलते थे कि दाहिना पैर हम ज़मीन पर रख ही नहीं पाते हैं, पूरा सूज गया है। और जितना डॉक्टर लोग को दिखाना था, अच्छे अच्छे डॉक्टर्स को दिखा लिए उनके क्षेत्र में जो भी थे, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं निकलता था। अब इतना तो समझ में आ रहा था कि ये कुछ ना कुछ गड़बड़ है, लेकिन अब कहीं भी दिखाया सुनाया जाए तो ये चीज़ समझ में ना आए। ऊपर से जो दोनों भाइयों की मृत्यु हुई थी, उन दोनों की आवाज़ हर दूसरे तीसरे दिन अब उनकी आवाज़ आती थी, वो बुलाते थे। अब ये और मतलब भय वाला विषय हो गया। और परिवार चूँकि समृद्ध था तो शत्रु बहुत सारे थे, किसके ऊपर शक किया जाए। जब संपर्क हमसे किए तो उस समय में भैरव अष्टमी आने वाली थी। महाभैरव मंत्र की विधि उनको बताएं कि इस चीज़ को कीजिए स्वयं से, क्योंकि देखिए तांत्रिक ओझा गुणी कोई कितना भी आपकी सहायता करेगा, एक निश्चित समय तक आपकी सहायता करेगा, उसके बाद फिर आप अकेले रह जाइएगा, परेशानी आपको होगी। क्योंकि आदमी प्रताड़ित हो चुका था, इतना कुछ वो दिन दुनिया देख चुके थे, अब बाकी के परिवार को बचाना था। बात को माने, करना शुरू किया। शिव मंदिर में बोले थे रोज इक्कीस माला करने के लिए। कोई साधक वो बहुत बड़े नहीं थे, बिल्कुल नए थे। शुरू में वो एक आध माला करना शुरू किए बहुत आराम से, क्योंकि मंत्र थोड़ा बड़ा है, समय लग जाता था अच्छा खासा। चूँकि गांव के व्यक्ति थे, जीवित व्यक्ति थे, बैठने का अभ्यास था, तो कोई दिक्कत नहीं हुआ। <clears throat> और उसके पश्चात सर्वप्रथम जो है जब इक्कीस दिन के पहला बार वो इक्कीस इक्कीस माला इक्कीस दिन तक शिव मंदिर में दीप प्रज्वलित करवा के उनको करवाएं, उनके शरीर में जो है कहीं ना कहीं शांति आई। सबसे पहला चीज़ ये हुआ, बोले कि मुझे एक बहुत बड़ा बल प्राप्त हो गया, ऐसा लग रहा है कि हम लड़ लेंगे, आप बस बताइए आगे क्या करना है। जब यह पूर्ण हो गया तब जो है बटुक भैरव स्त्रोत, ये अभी हम चैनल पे डाले नहीं है, डाल देंगे इस अनुभव के बाद। कैसे इतना बड़ा प्रयोग शांत हुआ, कैसे इस प्रयोग को नष्ट किया गया, इस चीज़ को बता रहे हैं। बटुक भैरव स्त्रोत जो है शिव मंदिर में पुनः बोले कि प्रतिदिन जो है कम से कम पांच पाठ शिव मंदिर में ही शाम के समय में ही इक्कीस दिन तक लगातार कीजिए और इस चीज़ को बार बार दोहराइए। कम से कम दो तीन महीने तक आप शिव मंदिर में ही कीजिए। संकल्प उनको बता दिए और वो शुरू कर दिए शिव मंदिर में इस चीज़ को करना। और साथ में बटुक भैरव जी का तंत्रोक्त यंत्र, ध्यान रहे अष्ट भैरव का नहीं, बटुक भैरव का तंत्रोक्त यंत्र जो था वह विधि विधान पूर्वक निर्माण करवा करके जो उसका तरीका होता है तंत्रोक्त, उस विधान के साथ करवा के उनको भिजवा दिए तंत्रोक्त माला के साथ। अब वहाँ नित्य कार्य इनको बताएं कि आपको ऐसा करना है कि महाभैरव मंत्र उसका कम से कम आप एक माला कीजिए, बटुक भैरव स्त्रोत जो है उसका कम से कम आप पांच पाठ कीजिए, फिर महाभैरव मंत्र का एक माला कीजिए और पूरा का पूरा यह जो यंत्र है शिव जी के पास में स्थापित कीजिए और उसी पे समर्पित करते जाइए।
यह कारण, और वो यंत्र को घर नहीं ले जाना था, मंदिर में ही कुछ व्यवस्था बना लीजिए, वो यंत्र वहीं रहेगा 21 दिन के लिए। वो इस चीज़ को करना शुरू किए। अब मान करके चलिए कि 4 से 5 महीने का समय लगा इस पूरे तरीकों को करने में, क्योंकि पहले बार में इनका अनुष्ठान पूर्ण नहीं हो पाया। चीज़ें जब ऐसी होती हैं गड़बड़ तो अनुष्ठान भी सफल नहीं होने दिया जाता। कभी किसी का तबीयत खराब, कभी इनका खुद का तबीयत खराब, कभी कुछ। लेकिन इन्होंने अपनी अवस्था को समझा, हार नहीं माने, करते गए धीरे धीरे। और फिर ऐसा नहीं था कि अगर 10 दिन किए हैं तो उसका फल नहीं मिलेगा, वो मिला। लेकिन एक पूरा जो अनुष्ठान था कि 21 दिन का एक बार हो जाए तो बहुत अच्छा रहेगा। एक विसंति वारेण, 21 बार जब हो जाए तब जा कर के सफल हो। तो शिव जी के पास जब इक्कीस, इक्कीस दिन का यह चीज़ कंप्लीट कर दिया गया, उसके पश्चात उनको तरीका बताएं कि कैसे घर से निकारी करना है, स्वयं से कैसे किस चीज़ को करना है, अभिमंत्रित करना है, कैसे घर का बंधन करना है। इस विधि विधान से घर का बंधन करवाएं, भैरव यंत्र को घर में स्थापित करवाएं। निकारी करवाने के पश्चात सभी को उन्हीं से यंत्र बनवा करके, उन्हीं से अभिमंत्रित करवा करके घर के प्रत्येक सदस्य को कवच के रूप में पहनाएं। और उसके पश्चात घर में प्रतिदिन इसी स्रोत के द्वारा जो अभिचार नाश के लिए धुनी प्रयोग होता है वो करवाएं, हवन भी करवाएं, एक एक चीज़ बता बता के करवाएं। बहुत समय दिए, बहुत मेहनत किया गया, तब जो है जा कर के उस उनके घर से वो तंत्र का प्रभाव कम होना शुरू हुआ। और कम होते होते अभी मान करके चलिए कि 8 से 9 महीना हो चुका है लास्ट जब से वो प्रयोग किए उसके पश्चात मार्च अप्रैल से उनको राहत मिलना शुरू हुआ था। अप्रैल का समय मान के चलिए, चैत्र पूर्णिमा के पास से, चैत्र पूर्णिमा के आसपास उनका सारा विधान कंप्लीट हो गया था। और अभी आपका नवंबर खत्म होने को आया है। अभी तक में ना किसी की आवाज़ आई है, ना रक्त का छींटा आया है, ना उनकी पत्नी के पैर में कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, और ना ही किसी अन्य को इस प्रकार की कोई बाधा उत्पन्न हुई है। इस प्रकार की कोई चीज़ें नहीं हो रही हैं। और अभी भी नियमित उनसे डेली जो है सुबह शाम, और परिवार के बाकी जो लोग थे उन सभी को भी इस इस चीज़ कुछ कुछ बता दिए कि हाँ किस किस चीज़ को करना है, सबको कवच इत्यादि पाठ सब करना सिखाएं, कैसे क्या करना है, सबको शुरू करवा दिए। तो परिवार मजबूत हुआ, लोग समझें तो आज सुरक्षित हो पाए भगवान बटुक भैरव की कृपा से। आप सभी के साथ भी अगर इस प्रकार की कोई अवस्था बन गई है, मारण क्रिया है, तंत्र विचार आपके शत्रु कर रहे हैं, तो किसी भी चीज़ को एक बार, दो बार, दो दिन, तीन दिन करके मत छोड़िए और परेशान मत होइए, धैर्य मत खोइए। मुझे पता है कि परेशानी बढ़ती है, इस अनुभव में मैंने बोला भी कि बोले कि भाई परेशानी बढ़ जा रही है। जब पहला बार मंत्र जब किए तो उनकी परेशानी और बढ़ गई थी, रात के समय में सो ही नहीं पाते थे। शायद हम ना बताएं, वो भी बता दे रहे हैं, जब पहला बार मंत्र जाप किए थे अवस्था ऐसी हो गई थी, बोलते थे कि रात को सोते हैं तो लगता है कोई गला दबा रहा, परेशानी होगी ना, अभिचार बहुत बड़ा है और आप मंत्र जब करके आ रहे हैं तो मंत्र जब कीजिएगा उसको कष्ट होगा, वो चाहेगा कि ना हो, आप जब करेंगे तो उसको कष्ट है, रोकने के लिए वो गला दबाएगा, डराएगा, धम, जितना जो बन पड़ेगा वो करेगा।
तो इसलिए धैर्य नहीं खोना है, धैर्य रखते हुए अपने इष्ट को समर्पित होकर के आप करेंगे यह चीज़ तो ज़रूर इसमें आपको सफलता प्राप्त होगी। इस विधान को भी चैनल पर जल्द ही डाल देंगे। महाभैरव मंत्र तो पहले से दिए हुए हैं, जो लोग कर रहे हैं उसका प्रयोग विधि पूछ रहे थे, प्रयोग विधि हम पूरे स्रोत के साथ डाल देंगे। विशेष करके अभिचार नाश के लिए, रक्षण के लिए, शत्रु नाश के लिए, और जो लोग प्रबलतम से प्रबलतम प्रयोग करते हैं उनके नाश के लिए यह मंत्र अकाट्य है। लेकिन ध्यान रहे, चूंकि यह साबर मंत्र है तो इसका कभी भी उच्चारण जो है करते हुए पाठ नहीं करना है। इन सभी बातों का आपको ध्यान रखना होगा। जब हम विधान डालेंगे तो उसमें भी बता देंगे इस चीज़ को। ना ही <clears throat> कभी इसको बोल करके प्रयोग करना है। घर में कर सकते हैं लेकिन बाहर कभी भी इसका प्रयोग ऐसे नहीं। घर में बोल करके अर्थात कि घर के सदस्य सुने, क्योंकि सुनने से प्रभाव पड़ेगा। हवन का विधि विधान ऑलरेडी चैनल पर डाला हुआ है, उसी तरीके से इसका भी हवन होगा। उनको तो बहुत समय दिया गया था। भैरव यंत्र उनके घर में जब स्थापित हुआ, जिस तरीके से उन्होंने उसको जागृत किया और स्थापित किए, उसके प्रभाव से काफ़ी सारी चीज़ें कटी। क्योंकि जब आप घर से निकाली करते हैं तो घर खाली हो जाता है। खाली होने के बाद 24 घंटे का समय मान के चलिए, <clears throat> बारह घंटे का समय मान के चलिए, बारह घंटे बारह दिन, इतने में वो चीज़ फिर वापस आती है। उसके वापस आने से पहले घर का बंधन हो जाना चाहिए, ऐसा प्रयोग हो जाना चाहिए कि घर में पुनः जो है नकारात्मक शक्ति प्रवेश न कर पाए। तो आशा करते हैं कि इस सत्य घटना, इस अनुभव से आप सभी को कुछ सीखने को मिलेगा। <clears throat> और आप सभी भी अगर कहीं इस प्रकार के तंत्र से परेशान हैं तो आपको सबलता मिलेगी। हार मत मानिए, हार नहीं मानना। हारना अलग बात है, लेकिन हार नहीं मानना है, लगे रहना है। जरूर आप इससे निकल जाएंगे। भगवती पे भरोसा है, मुझे पूर्ण विश्वास है। जगदम्बा मार्ग अवश्य करेंगी, बटुक भैरव अवश्य कृपा करेंगे, साथ देंगे। जय माँ विंध्यवासिनी, हर हर महादेव।